मासूम बच्चे ने स्कूल की फीस समय पर जमा नहीं की तो स्कूल प्रिशासर ने उसके बाजू पर मोहर लगा दी प्लीज डिपोजेट दा फीस स्कूल प्रिशासर ने माफी मांग कर मामला दबाने का प्रियास किया उधर जिला शिक्षा अधिकारी इसे एक संगीन जून बता रहे हैं और मामले की जांच में जुट गए हैं आपने फीस ने दी ममा कहते दे देंगे में तो ममा में साथ गए मैंने पापा पूछने गए ते स्टैंप के लगाई उन्होंने पापा उल्टा पूछ सिधा बोला शिलिए बच्चे की न अभी तक फीस कार्ड भी नी बिनाया था उसने तो उसकी सिस्टर पढ़ती थी उस प्रोबलम चलती है तो अब मेरे को बता दो तो उसकी ममा बलती मैडम मैं स्कूल में हूं मैं आनी सकती मैं मैं आप में पास शामी आ जाना स्कूल सी चुट्टी के बाद आ जाना वह फिर भी नी आई फिर मैंने बच्चे की कॉपी पर नोट लखा दें जैसे हम सारे स्कूल तो फिर भी कोई नहीं आया तो अब हमारा उस दिन सेकेंड लास्ट इंग्जाम था बच्चोंगा तो मैंने बोला इसके बद हमने समर्फिकेशन कर देनी है तो जिनका बैलंस है उन बच्चों को ना यह जपोजट की स्टेंप है फिस्ट पोजट की तो उनकी कोपियों पे ल जो किma लेकिलत करने लिए और किसीने कोपि लग वाली और यह बोलता मेरे पास कुछ नहीं है तो मैडम मोलते फिर क्या करूं तेरे पास कुछ नहीं है तो मेरे हाथ मेक नहीं थैट्टु नंना मेटा घू ज नहीं पहुद बस वो मेडम वहां पर टेफल पड़ी थी तो मैडम ने अभुब्यां च़े अपन से एप हाथ से कॉल सब मुझे इसके आब्र अहया है मुझे तब चला जब इसके पेरेंस आपके मेरे पसилось लग गे एह स्कूल दे बिच्चो बच्चे बलो फीस ना देते जान कारणा स्कूल स्कूल दे स्टाफ बलो न उन वदे बांद उपर कमोहर लगा दे गे इस टेमपल लगा देते गे फीस ना देन दी साथे कोड़े शकैद आ चुकी हैं शकैद दी असी कारवाई कराण तो पहला असी अनकुरी करा मांगे अनकुरी करा के जो भी बत तो बत जड़ी सजा देनी बन दी असी और कमेंट करांगे क्योंके ए मनुखीद का ना दी भी लंगना एक बच्चे दी हरासमेंट भी या फीस ना देना बखरी गल्ला पर बच्चे दो हरास नहीं कितना जा सबना गलकुल